श्रीकंगानगर के अनूबगड में एक निजी बस ने आटो को टक्कर मार दी और आटो में सवार आधा दर्जन लोग घायल हो गए हैं जोने एक महिला की हालत गंभीर होने पर उसे बीकानेर के लिए रैफर किया गया हादसे के बाद बस चालक मौके से फरार हो गया जानकारी के नुसार घटना रूबगड के नजदीक गाउं बहतर जी बी की है और आटो में सवार सभी गायल इट भटे पर मज़ूरी का काम करते थे सूशना मिलने पर विधायक पती प्रभुराम बावरी सहित अनेक नागरिक सीसी पहुंचे और घटना की जानकारी ली पुलिस भी मौके पर पहुंची और पूरे मामले की जांश परताल शुरू कर दी है